हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज हम 12.3 लास्ट एक्सरसाइज शुरू लास्ट क्लास में कर चुके थे। आज हमें थर्ड क्वेश्चन से शुरू करना है, ठीक है। और मैंने आपको थर्ड क्वेश्चन करने के लिए दिया था, उम्मीद करता हूं आपने कर भी लिया होगा, लेकिन फिर भी यहाँ पे आप एक बार नोटिस कर लीजिए। क्वेश्चन है थर्ड क्वेश्चन कि भाई आपके पास एक स्क्वायर दिया हुआ है, स्क्वायर दिया हुआ है आपके पास, आपके पास एक स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है, और उसमें ये आपको दिया हुआ है एक सेमी सर्कल, और एक सेमी सर्कल ये दिया हुआ है, ठीक है। ये दे रखा है ए, ये दे रखा है बी, ये दे रखा है सी, ये दे रखा है डी और ये दे रखा है पी, और कह रहा है कि ये एरिया निकालो, ये एरिया निकालो, ठीक है, ये एरिया निकालो। तो बहुत सिंपल है, मैंने आपको क्या बताया इस चैप्टर में, मैंने आपसे ये कहा है कि आप पहले ये देखो आपको चाहिए क्या और क्या हटाना है। तो भाई मुझे साफ दिखाई दे रहा है, मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि इस पूरे स्क्वायर में से अगर ये सेमी सर्कल हटा दूंगा तो ये एरिया मिल जाएगा। तो बस बात खत्म। अब चेक करना है ये कि भाई डायामीटर, ये स्क्वायर की साइड दे रखी है 14, जब ये 14 तो ये पूरा भी 14, ये पूरा भी 14, ये पूरा भी 14। इसका मतलब अगर मैं कहूं साइड्स ऑफ स्क्वायर तो कितना भाई 14 सेंटीमीटर, वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा इतनी। Diameter of semi circle, diameter of semi circle कितना भाई 14 सेंटीमीटर, ठीक है, मतलब अर्धवृत्त का व्यास, ठीक है। रेडियस ऑफ सेमी सर्कल, ठीक है, क्या भाई 7, क्या कैसे होएगा, चाहे तो ये कर लो 14 अपॉन में 2 कैंसिल आउट 7 सेंटीमीटर, ठीक है, अर्धवृत्त की त्रिज्या, ठीक है। नाउ क्या निकालना है, area of shaded region, area of shaded region, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, ठीक है। तो ये है area of square, area of square minus में टू इंटू में, टू इंटू में, टू क्यों, एक सेमी सर्कल दूसरा सेमी, टू इंटू में area of semi circle, area of semi circle. Hindi वाले क्या लिखेंगे, हिंदी वाले लिखेंगे वर्ग का क्षेत्रफल माइनस दो गुने में अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। तो इसका होगा पाई आर स्क्वायर, इसका होगा two, one by two pi r square, है ना। अच्छा, तो सॉरी सॉरी सॉरी, इसका होता है साइड का स्क्वायर, गलत बोल दिया, ठीक है। टू से टू कैंसिल आउट, साइड की स्क्वायर मतलब फोर्टीन का स्क्वायर, पाई हो गया बाईस बटा सात, आर हो गया सात गुना सात, सात से सात कट गया, आंसर हाँ भाई फोर्टीन का स्क्वायर one ninety six, twenty two seven जा वन फिफ्टी फोर, आंसर आ गया टू और ये फोर, तो आंसर आ गया फोर्टी टू सेंटीमीटर स्क्वायर। करो करो बच्चों, ये बहुत सिंपल था। चलो हो गया, ये नोट कर लिया। अगला देखो, चलिए क्वेश्चन नंबर अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर भाई फोर्थ से पहले फिफ्थ करा रहा हूं, फिर फोर्थ कराऊंगा, ठीक है। फिफ्थ कह रहा है आपके पास एक स्क्वायर है ये, और इसके कॉर्नर से ये क्वाड्रेंट कटे हुए हैं और बीच में एक सर्कल कटा हुआ है, और आपको ये एरिया निकालना है, ये एरिया निकालना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे भाई, पूरे स्क्वायर में से ये, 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 ये और ये माइनस कर देंगे, अपने आप ये एरिया जाएगा। सही बात है। चलो अब क्या है भाई, पूरा है ये फोर सेंटीमीटर का, four centimetre, four centimetre, four centimetre, जिसमें से ये वन सेंटीमीटर का है, वन सेंटीमीटर, क्वाड्रेंट क्या है वन वन सेंटीमीटर का, ठीक है। और इसका जो डायामीटर है वो टू सेंटीमीटर का डायामीटर है, ठीक है। तो चलो हो गया भाई, सिंपल। सबसे पहले साइड ऑफ स्क्वायर, स्क्वायर की साइड कितनी है फोर सेंटीमीटर, ठीक है। वर्ग की भुजा, ठीक है। अच्छा, diameter of circle, diameter of circle कितना दिया हुआ है आपको, जल्दी बताओ। टू सेंटीमीटर। वृत्त का व्यास, वृत्त का व्यास। अच्छा, रेडियस ऑफ सर्कल कितना दिया हुआ है? वन सेंटीमीटर। कैसे? टू का हाफ हो गया ना। वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या, ठीक है। नाउ अब क्या निकालना है? वृत्त की त्रिज्या होगी भाई। अब क्या निकालना है, अब क्या निकालना है? हाँ, तो बाकी रेडियस ऑफ क्वाड्रेंट भी वही होगा। रेडियस ऑफ क्वाड्रेंट भी पहले से ही दिया हुआ है ना हमें, वन सेंटीमीटर। चतुर्थांश का, चतुर्थांश की त्रिज्या एक सेंटीमीटर। नाउ हाँ भाई, अब क्या है, अब निकालो, ये हो गया। अब निकालना है हमें area of shaded region, area of shaded region, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, ठीक है। अब क्या है भाई, ठीक है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो क्या करो भाई, area of square minus area of circle minus चार गुने में, चार गुने में एरिया ऑफ क्वाड्रेंट, हिंदी वाले, हाँ भाई, वर्ग का क्षेत्रफल माइनस वृत्त का क्षेत्रफल, मतलब चार गुने में क्वाड्रेंट, चार गुने में क्यों, एक दो तीन चार। Area of square, area of square बोलो बच्चों क्या होगा भाई, साइड की स्क्वायर, ठीक है, minus area of circle, area of circle क्या है, पाई आर स्क्वायर, माइनस चार गुने में एरिया ऑफ क्वाड्रेंट एक बटा चार पाई आर स्क्वायर, चार से चार कट गया, साइड कितनी है फोर का square, pi r pi r two pi r, चार का स्क्वायर सोलह माइनस टू, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, आर की वैल्यू एक गुने में एक, ठीक है, तो सोलह माइनस चौवालीस बटा सात ये कट गया, सोलह सत्ते कितना हो गया, सात की वैल्यू दो चार और ग्यारह, एक सौ बारह, एक सौ चौवालीस, सात, माइनस करो, हाँ भाई बारह में से चार गया आठ, दस में चार गया छः बटा सात, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया आ गया। करो, बहुत सिंपल है, नोट कीजिए इसको, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
बस ये करते रहो, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि हमें सारे कंसेप्ट पता चल चुके हैं, हमें सारे कंसेप्ट पता चल चुके हैं, बस फिगर देखते हैं हमारे माइंड में ये देखना है कि भाई कितने में से क्या हटाना है ताकि हमें शेडेड मिल जाए, ठीक है। आपको बस ये देखना है कि कौन सा ऐसा टोटल एरिया है जिसमें से किस हिस्से को कट किया जाए, किस हिस्से को कट किया जाए फॉर्मूला वाइज, क्या, ताकि हमें, ताकि हमें जो शेडेड रीजन चाहिए वो मिल सके, ठीक है। देखो जैसे क्वेश्चन नंबर अगर मैं बात करूं फोर्थ की, ठीक है, तो आपसे देखो क्या कहा गया है। कह रहा भाई एक ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल हो गया, वो भी ट्रायंगल कैसा, इक्विलेटरल, और इस पे एक सर्कल खींचा गया है ऐसा कुछ, और कह रहा है कि ये पूरा का पूरा एरिया ना शेडेड है, ये पूरा का पूरा एरिया क्या है, शेडेड है, पूरा एरिया शेडेड है, और ट्रायंगल है इक्विलेटरल, ठीक है। तो अगर ये पूरा एरिया शेडेड है और कह रहा है इस इक्विलेटरल ट्रायंगल की जो लेंथ है वो साइड की लेंथ है वो 12 सेंटीमीटर है, जबकि जो रेडियस है इसकी वो 6 सेंटीमीटर है, ठीक है, जो सर्कल की रेडियस है वो 6 सेंटीमीटर है। तो बताइए कि इस पूरे का एरिया, area of shaded region क्या है। तो सबसे पहले length of side of equilateral triangle, equilateral triangle तो कितना है 12 सेंटीमीटर। समबाहु त्रिभुज के भुजा की लंबाई, भुजा की लंबाई क्या है, भुजा की लंबाई 12 सेंटीमीटर। हाँ जी, अगला क्या भाई, length of radius, radius of circle, circle के रेडियस कितनी है भाई, 6 सेंटीमीटर। वृत्त के त्रिज्या की लंबाई, ठीक है। नाउ अब क्या करना बच्चों, बहुत सिंपल सी है कहानी कि भाई देखो अगर गौर से देखोगे तो ट्रायंगल तो अपने आप में बच्चों पूरा है, ट्रायंगल तो अपने आप में पूरा है, लेकिन सर्कल पूरा नहीं है। सर्कल कितना पूरा नहीं है, सर्कल इतना पूरा नहीं है, मतलब ये वाला हिस्सा, यानी एक सेक्टर, एक सेक्टर, और आपको पता है इक्विलेटरल ट्रायंगल हो तो 60 60 60, यानी इतना सेक्टर पूरा नहीं है। तो मेरे को पता है क्या करना पड़ेगा, एरिया कैसे निकालेंगे। अब देखो पूरा ट्रायंगल प्लस पूरा सर्कल माइनस क्या, इतना सा सेक्टर। समझ में आई बात? ये ओ, ये ए, ये बी और यहां पॉइंट ले लो सी, ठीक है, ठीक। चलो कैसे करेंगे अब, area of shaded region, area of shaded region, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो क्या होगा? छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या होगा भाई? Area of triangle plus area of circle minus area of sector. Hindi वाले, त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस वृत्त का क्षेत्रफल माइनस त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। ठीक है, तो ठीक है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, हाँ जी, इक्विलेटरल ट्रायंगल का क्या होता है? Root three by four side की square. Area of circle pi r square, area of sector theta upon में three sixty pi r square. Root three by four side का स्क्वायर, साइड कितनी है भाई? है, साइड है बारह का स्क्वायर, पाई आर स्क्वायर। तो पाई कितना बच्चों, एक काम करो ना, पाई आर स्क्वायर तो कॉमन ही आ रहा है, पाई आर स्क्वायर कॉमन ले लो, इसके यहाँ पे बचेगा वन, इसके यहाँ बचेगा सिक्सटी अपॉन में थ्री सिक्सटी, यानी जीरो जीरो कटा छः कम छः, छः छः छत्तीस, तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस root three by four plus pi r square बाईस बटा सात आर का स्क्वायर, आर कितना है छः गुना छः, और इसको सॉल्व करेंगे, हाँ भाई छः माइनस एक बटा छः, छः से छः कट गया, चार से कटेगा चार तिया बारह और चार छः चौबीस, तो छत्तीस रूट तीन प्लस हाँ भाई बाईस बटा सात गुना छः गुना पाँच, तो कितना हो जाएगा छत्तीस रूट तीन प्लस बाईस पंजे एक सौ दस गुना छः बटा सात, तो छत्तीस रूट तीन प्लस छः सौ साठ बटा सात इतने सेंटीमीटर स्क्वायर, ये एरिया है। नोट कर लो, नोट कर लो। चलिए बच्चों नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर बच्चों करते हैं हम, पहले करते हैं सेवन, ठीक है, पहले करते हैं सेवंथ, ठीक है। चलिए इसके हद से हद बच्चों एक क्लास और ली जाएगी आपकी, ठीक है, उसके बाद ये खत्म है ये चैप्टर। सेवंथ क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि ये आपके पास एक स्क्वायर है, ठीक है, और भाई इसको सेंटर मान के एक सर्कल खींचा गया, इसको सेंटर मान के एक सर्कल खींचा गया, फिर इसको सेंटर मान के एक सर्कल खींचा गया, फिर इसको सेंटर मान के दूसरा सर्कल खींचा गया। अब बच्चों मैं इतना बड़ा कलाकार तो हूं नहीं, लेकिन अपनी तरफ से जितना बेस्ट हुआ कर दिया, ठीक है। और आपसे बोला गया ये एरिया निकालो, ये एरिया निकालो, तो कैसे निकालोगे? सिंपल सिंपल है भाई, कैसे निकालोगे कि ये जो सर्कल यहाँ पे ऐसे टच करते हुए जा रहे हैं ना, ये ऐसे ऐसे, इसको हाफ बांट रहे हैं, इसको हाफ हाफ बांट रहे हैं, ठीक है। और क्या कर रहे हैं भाई, ये इसकी रेडियस बन रहे हैं, ये इसकी क्या बन रहे हैं, रेडियस, और साथ ही साथ ये क्वाड्रेंट बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं, क्वाड्रेंट। देखो ना 90 डिग्री, देखो, क्योंकि स्क्वायर के साइड के कॉर्नर, स्क्वायर के साइड के कॉर्नर्स क्या होते हैं भाई, स्क्वायर के साइड के कॉर्नर जो होते हैं वो होते ही क्या हैं, वो होते ही हमारे क्या है बच्चों, ये 90 डिग्री के, ठीक है। अब देखो, अब इसने बोला है कि स्क्वायर की जो साइड है वो 14 सेंटीमीटर है। अगर स्क्वायर की side, side of square, side of क्या है, स्क्वायर आपको दे रखा है 14 सेंटीमीटर, ठीक है। आ, वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा को दे रखा है 14 सेंटीमीटर। अब कह रहा है ए बी सी डी चार कॉर्नर है, ए बी सी डी चार कॉर्नर है। अब कह रहा है कि उन चारों पे एक एक सर्कल गया जो एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, तो बताओ भाई ये एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या है। तो बस हाँ भाई, सबसे पहली बात, जहां से भी टच करते जाएंगे तो हाफ में टच करते जाएंगे। कहां पे टच करते जाएंगे, हाफ में, तभी हो पाएगा ये, ठीक है, तभी ये टच होगा। तो बस क्या होगा भाई, radius of circle, radius of each circle, तो कितना होगा भाई, 14 अपॉन में 2, 7 सेंटीमीटर, ये हो गया, ठीक है। प्रत्येक, प्रत्येक वृत्त की त्रिज्या, ये आपने थ्योरम भी पढ़ी होगी कि भाई कॉर्नर से जब खींचेंगे तो हाफ में ही टच करेगा और कहीं टच नहीं कर सकता, ठीक है, ठीक। और क्योंकि बात ये चारों के चारों इक्वल है ना, चारों के चारों इक्वल है तभी करने को तो कर जाएगा, छोटा सा एक इतना बड़ा बन, एक इतना बड़ा बना दो आप, एक छोटा सा बना दो, करने को टच तो कर जाएगा, लेकिन बात अगर करेंगे इक्वल, चारों सर्कल इक्वल है तो भाई वो हाफ से ही टच करेगा, ठीक है ना, वो हाफ से ही, हम्म, ठीक है। चलिए हाँ जी, अब देखो कैसे करेंगे। हम्म, अब देखो ये क्या है, सेवन सेंटीमीटर। नाउ अब कैसे निकालेंगे, area of shaded region, area of shaded region, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो क्या होगा, ये होगा एरिया ऑफ स्क्वायर माइनस चार क्वाड्रेंट का एरिया, माइनस फोर इंटू में area of quadrant, area of quadrant, ठीक है भाई, ठीक। तो यानी स्क्वायर का एरिया, ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल और माइनस में चार गुने में चतुर्थांश का क्षेत्रफल, तो एरिया ऑफ स्क्वायर साइड का स्क्वायर माइनस चार गुने में area of quadrant, area of quadrant मतलब एक बटा चार पाई आर स्क्वायर। साइड कितनी है, साइड है बच्चों फोर्टीन सेंटीमीटर, फोर से फोर कट गया भाई बाईस बटा सात, आर की वैल्यू सात गुने में सात, फिर से सात से सात कट गया one ninety six, one fifty four, forty two centimetre square answer है। करो करो जल्दी जल्दी से। हाँ जी बच्चों चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसके बाद करेंगे हम क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, नाइन्थ नहीं पहले टेंथ करते हैं, पहले टेंथ करते हैं फिर करेंगे नाइन, है ना।
हाँ जी, पहले टेंथ करेंगे। टेंथ में आपसे कहा है कि भाई एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ठीक है जी, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है और कह रहा है इसके हर वर्टिसेस से, इसके हर वर्टिसेस से को सेंटर मान के सर्कल खींचे गए हैं। क्या खींचे गए हैं? सर्कल खींचे गए हैं, ठीक है। ठीक है, ये ऐसे तीन सर्कल खींचे गए जो एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, ठीक है। और वो क्या है, और साफ बोला गया है कि जो ये टच कर रहे हैं ना, ये साइड इस ट्रायंगल की साइड का हाफ है, इस ट्रायंगल की साइड का क्या है भाई, आपस में ये हाफ हाफ है, ठीक है। अब कह रहा है तो बताओ अगर पूरे ट्रायंगल का एरिया 17,320.5 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो भाई एरिया ऑफ शेडेड रीजन, इसका एरिया क्या होगा? तो बस सिंपल भाई, ये भी 60, ये भी 60, ये भी 60, यानी कि अगर मैं पूरे ट्रायंगल का एरिया तो मुझे दिया हुआ है, उसमें से तीन सेक्टर का एरिया निकाल लूं तो भाई बात खत्म। तो पहले साइड निकालनी पड़ेगी। सबसे पहले area of equilateral triangle, equilateral triangle तो दे रखा सत्रह हजार तीन सौ तीन सौ बीस पॉइंट पांच सेंटीमीटर स्क्वायर। भाई क्या होता है area of three by four side की स्क्वायर, सत्रह तीन सौ बीस पॉइंट पांच, रूट थ्री की वैल्यू आपको दे रखी है one point seven three two zero five upon में फोर साइड की स्क्वायर, और one point seven three two zero point five, point यहां से हटा दोगे तो नीचे आ जाएगा दस, ठीक है, यहां से पॉइंट हटा दोगे तो नीचे आ जाएगा वन, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो आ जाएंगे, ठीक है। ऊपर वाले से ऊपर वाला कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये हो जाएगा साइड की स्क्वायर अपॉन में चार, और ये चार बार जीरो बराबर वन। ये उधर जाके क्या करेगा, ये उधर जाके मल्टीप्लाई करेगा चार बार जीरो, ये स्क्वायर इधर आएगा, स्क्वायर इधर आएगा और बन जाएगा अंडर रूट चार बार जीरो, चार का बनेगा टू, दो जीरो का एक, दो जीरो का एक, इतने सेंटीमीटर। तो हाँ भाई साइड ऑफ ट्रायंगल कितना आ गया, 200 सेंटीमीटर। इसका मतलब रेडियस ऑफ सेक्टर या radius of circle, radius of circle क्या होगा भाई, हाफ ऑफ इसका बोला ना, तो कितना हो जाएगा 100 सेंटीमीटर वृत्त की त्रिज्या।
बस now area of shaded region, area of shaded region छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो क्या है area of triangle minus three into में area of sector, area of sector. तो हाँ भाई एरिया ऑफ ट्रायंगल तो पहले ही दे रखा है one seven three two zero point five, ये दे रखा है, ठीक है, और माइनस थ्री इंटू में एरिया ऑफ सेक्टर थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, ठीक है, तो सात तीन दो जीरो पॉइंट पाँच थ्री, ये हो गया साठ, तीन सौ साठ, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात नहीं थ्री पॉइंट वन फोर लेनी है, और आर की वैल्यू कितनी है हंड्रेड। हाँ भाई जीरो से जीरो कटा, छः छः छत्तीस, तीन दूनी दो से इसको काटेंगे वन पॉइंट फाइव सेवन, तो ये आ जाएगा one seven three two zero point five. इसकी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये और दो जीरो ये, बस माइनस कर दो। हाँ भाई तो फाइव पॉइंट जीरो दो, तेरह में से सात गया छः, ठीक है, और छः में पाँच गया एक, तो इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आंसर है, करो, ये आंसर है बच्चों, ठीक है। दसवां गया ग्यारहवां बारहवां करवा देता हूँ एक, ठीक है, इसको नोट कर लो, बारहवां करवा रहा हूँ फिर। अब देखो कौन कौन से छुड़वाया मैंने अभी तक आप लोगों को। छठा छुड़वाया है, आठवां, नौवां, ठीक है, और ग्यारहवां, सीधा बारहवां कर रहे हैं हम, ठीक है। एक क्वेश्चन और देख लो बस, फिर अगली क्लास में ये चैप्टर हो जाएगा आपका खत्म, ठीक है। इसके बाद हम चैप्टर शुरू करेंगे, चैप्टर नंबर थर्टीन। कह रहा है एक स्क्वायर है ओ बी सी डी, ठीक है, और उसमें क्वाड्रेंट बना हुआ है। थर्टीन, थर्टीन नहीं ट्वेल्व है, ट्वेल्व सॉरी ट्वेल्व। देखो भाई एक क्वाड्रेंट है, एक क्वाड्रेंट है ए बी और ये सी, और यहाँ से एक पॉइंट जा रहा है डी और ये ओ, ये एरिया निकालना है हमें, ठीक है। और कह रहा है रेडियस जो है पूरा वो 3.5 सेंटीमीटर है, पूरा रेडियस, यानी ये भी पूरा 3.5 सेंटीमीटर है पूरा। अब कह रहा है ओडी 2 सेंटीमीटर है, ये 2 सेंटीमीटर है इतना, ठीक है, और 90 डिग्री पे क्वाड्रेंट है। तो कह रहा बताओ quadrant O, O A C B का एरिया और एरिया ऑफ शेडेड रीजन। तो ये देखो क्वाड्रेंट का एरिया निकालना तो बहुत आसान है, एरिया ऑफ क्वाड्रेंट सब कुछ आपको दिया ही हुआ है, क्या एक बटा चार पाई आर स्क्वायर, ठीक है, चतुर्थांश का क्षेत्रफल एक बटा चार, पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, आर की वैल्यू, अरे ये आर ही तो है three point five into three point five, तो इससे कटेगा जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, ये कटेगा दो, ये कट जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह गुना थ्री पॉइंट फाइव गुना जीरो पॉइंट फाइव बटे में दो, ठीक है। अब ये ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह पंजे पचपन और ग्यारह तीन तैंतीस और पाँच अड़तीस, तो पॉइंट बटा दो, जीरो पॉइंट फाइव का मतलब भी एक बटा दो, तो अड़तीस पॉइंट पाँच बटा चार, ठीक है, दो दूनी चार, कैंसिल करो, चार निम छत्तीस, दो छः और दो पाँच, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर। ये हो गया फर्स्ट पार्ट। अब कह रहा area of shaded region, area of shaded region मतलब छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो area of quadrant, area of quadrant minus area of triangle, area of triangle कौन सा, ओ डी बी का, ठीक है। तो देखो एरिया ऑफ क्वाड्रेंट तो अभी अभी नहीं निकाला 9.625, अब ये निकालना है one by two base O B height O D, बात खत्म। 9.625 माइनस वन बाय टू three point five two, two से टू खत्म, 9.625 माइनस थ्री पॉइंट फाइव, हाँ भाई तो कितना आएगा पाँच दो एक छः, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर माइनस करने के बाद आंसर, ठीक है, माइनस करने के बाद ये आंसर आएगा, ठीक है। तो ऐसे करना है बच्चों, तो क्वेश्चन ट्राई करके देखेंगे आप आगे के, जो हो जाएँगे ठीक, जो नहीं होंगे मैं करवाऊँगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, इसको नोट कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है, समझ समझ के करना है, बाकी जो नहीं आएगा वो हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे प्रॉपर। चलो बाय।